दोस्तों यूं तो आपसे BTS की कोई भी बात छुपी नहीं है और अगर कोई बात छुपी भी होती है तो वो आपकी और नी आपको बता ही देती है तो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हमारे बेबी मुची जिमिन ने एक बार अपनी जैकेटे कार्मी गल को दी थी जी हाँ दोस्तों शायद आपको यकीन नहों लेकिन ये सच है तो हम आपको इसकी पूरी स्टोरी बताएं उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए साथ ये नोटिफिकेशन बेल वी ओन कर लीजिए जिससे BTS की कोई लेटेस यूज आप से मेस नहों दूस्तो ये तो आप सबी जानते ही हैं कि जब भी BTS कॉंसर्ट होते हैं तो आर्मी बीटीएस के लिए धेर सारे गिफ्ट्स पिलाती हैं जैसा कि आपको यादी होगा लास वेगस पी टीडी कॉंसर्ट में एक आर्मी गल ने वी को गिफ्ट में रिंग भी दी ती जिसे भी ने एकसेप्ट करते हुए उन्ही के सामने पहना भी था इसी तरह ना जाने कितने बार BTS कॉंसर्ट में बीटीएस मेंबर्स को गिफ्ट मिले होंगे लेकिन एक बार एक कॉंसर्ट में एक ऐसा मोमेंट आया जब हमारे बेबी मोची ने अपनी जैकेट ही निकाल कर आर्मी को दे दी जी हाँ दोस्तों मुझे पता है कि ये सुनकर आप में से हमारे काफी दोस जेलस फिल कर रहे होंगे लेकिन एक ऐसी आर्मी गल भी थी जिसे ये जैकेट मिली अगर डिटेल में बात करें तो लास्ट यह लॉस एंजल्स के कॉंसर्ट में एक ऐसा मोमेंट आया जब आर्मी गल जीमिन को देखकर शाउट करने लगी जिसे देखकर जीमिन काफी हैपी और एकसाइटेट फिल कर रहे थे तो जीमिन ने अपनी जैकेट को निकाल कर आर्मी की तरफ फिक दिया जो एक आर्मी गल को मिल गई यानि जीमिन ने रैंडमली इस जैकेट को फिक आता और इतनी भीर में इस आर्मी गर्ल को ये जैकेट पिक करने का मौका मिल गया और इस मुमेंट को जिसने भी देखा वो सब यही कह रहे थे कि काश वो लगी आर्मी गर्ल वो होते वहीं कई आर्मीज ने कहा कि जिस गर्ल को ये जैकेट मिली होगी वो उसे शायद ही कभी वाश करेगी क्योंकि उसमें जिमिन के पर्फियूम की स्मेल आ रही होगी वहीं इस आर्मी गर्ल ने अपने एकाउंट पर शियर करते हुए कहा कि वो इस जैकेट को लाइट टायम अपने पास समाल कर रखना चाती है इसलिए उन्होंने इसे वाश करके रखा है जिससे कुछ टायम बाद ये खराब ना हो जाए जिसके रिप्लाई में कुछ आर्मी ने कहा कि उन्हें वाश नहीं करना चाहिए था वेल इस बारे में तो अब हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि अब ये जैकेट उनीकी है हाला कि कुछ आर्मी ने कहा कि इस गर्ल को उस जैकेट को कट करके उसके पीसिस आर्मी में पार्ट देने चाहिए थी जो कि personally मुझे ये आईडिया पसंद नहीं आया क्योंकि कोई भी आर्मी गन अपने फेवरिट बांकतन बोईस के गिफ्ट को खराब नहीं करना चाहेगी वैसे दोस्तो अगर आपको ये जैकेट मिली होती तो आप क्या करते हमें कॉमेंट सेक्षिन में बताएं साथी वीडियो को लाइक और शियर करना मत भूलिएगा हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में टिल देन टेक कियर एंड सारंगे ओ